हलो दोस्तो टेक्निकल मस्ती चैनल पर आप सबका स्वागत है दोस्तो आज मैं लेके आया हूँ 8000 रुपे से कम कीमत में मिलने वाले दो बहतरीनी स्मार्टफॉन जिसमें हमारे पास टेक्नो स्पार्क 8 और रियल्मी C11 2021 तो दोनों स्मार्टफॉन की अन्बॉक्सिंग और कम दोनों स्मार्टफॉन के बॉक्स को अमने ओपन कर लिया है सुरुवात करेंगे टेक्नो स्पार्क 8 से सबसे उपर आपको स्मार्टफॉन रखावा मिलता है जिसे फिलाल के लिए साइड रखते हैं अंदर देखें तो यहां पर आपको फॉन की सैप्टी के लिए एक फ्ले USB cable है और यह Micro USB cable है और अंदर देखें तो यहां पर आपको एक सिम एजेक्टर पिन दी गई है अब आते हैं रियलमी C11 पर तो सबसे उपर एक मिनी बॉक्स इसके बैक साइड में इसके बाद आता है smartphone इसे भी साइड रखते हैं अंदर देखें तो फॉन को चार्ज करने के चार्जर अडप्टर और काफी बड़े साइज का ये चार्जर अडप्टर है काफी है भी लग रहा है 5 वोल 2 एंपियर की आउटपुट रेटिंग के साथ आपको इसमें चार्जर दिया गया है और वाइट कलर की USB केविल आपको इसमें मिल जाती है और चेक करते हैं कौन सी ह तो ये भी आपको Micro USB केविल ही दे रहा है लेकिन जो केविल की लेंथ और क्वाल्टी है वो आपको टेकनो से बेटर मिल जाती है और अब डारेक्ट हम आते हैं स्मार्ट फॉन फर तो ये रहे दोनों स्मार्ट फॉन जिनका फ्रेंट लूक कुछ ऐसा आपको देखने को मिल साइज लगबग एक जैसा है इने फिल दोनों स्मार्ट फॉन बिलकुल सेम वेट के लगते हैं दोनों पर आपको मिलती है ड्रॉप नौस डिस्प्ले और स्क्रेच गाल भी पहले से लगावा मिल जाता है और यह हैं दोनों स्मार्ट फॉन के बैक पैनल बैक पैनल आपको देखने को मिलते हैं हाला कि फ्लास्टिक पोलिकार्बनेट बॉडी दी गई है दोनों स्मार्ट फॉन में टेकनो स्पार्क 8 का बैक पैनल देखने को मिलती है जहां लिखा है इसके अलावा light reflection इस पर आपको काफी कमाल का देखने को मिल जाता है वहीं C11 का बैक पैनल आपक डिजाइन देखने को मिलते हैं जिन पर रीजेस हैं, स्क्रेचेस कम आते हैं, दोनों स्मार्टफॉन के कैमरा सेटप पर एक साथ नजर डालें, तो सबसे पहले ये देख लीजिए कि फिंगफिन सेंसर आपको कौन सा स्मार्टफॉन दे रहा है, टेक्नो स्पार्क 8 में आपक विद LED Flashlight, जब कि C11 इसका हाफ camera आपको देता है, यानि कि 8 megapixel का सिंगल चामरा आपको दिया गया है, front में आपको टेक्नो दे रहा है 8 Megapixel का selfie camera, और Realme 5 Megapixel का selfie camera, दोनों mobile के right side में power on key plus volume rocker, ऊपर की side कुछ नहीं, left side मेंرا सेम- adoption में और बॉटम में आपको प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और 3.5 mm का ओडियो जैक, स्पीकर ग्रिल दोनों स्मार्टफॉन के बॉटम में आपको नहीं मिलता है, C11 तो आपको बैक साइड दे रहा है और Tecno Spark 8 आपको उपर कॉलिंग स्पीकर के साथ ही एटेज्ट स्पीकर दे रहा है, दोनों स्मार्टफॉन को हमने अल्रेड़ी बॉट कर लिया है, और ब्राइडनेस दोनों के फूल कर दी है, तो करीब से आपको दोनों स्मार्टफॉन की डिस्पले दिखाएं तो दोनों स्मार्टफॉन में ज़्यादा ब्राइट डिस्पले आपको टेक्नो स्पार्क 8 की देखने को मिलेगी हाला कि कलर्स काफी अच्छे आपको C11 में मिल जाते हैं टेक्नो स्पार्क 8 में आपको कई फाल्टो के ब्लोटवेर एप और प्रि इंस्टॉल एप दिए गए हैं जबकि C11 में आपको ज़्यादा कोई फाल्टो एप देखने को नहीं मिलती है गो एडिशन आपको इसमें दिया गया है इसके अलावा दोनों स्मार्टफॉन के एज बेदल्स आपको नॉर्मल दिये गए हैं चलिए बात करते हैं डिस्पले साइज की तो 6.52 इंच की HD प्लस IPS LCD आपको मिलती है टेक्नो स्पार्क 8 में और रियल्मी C11 में आपको 6.5 इंच की HD प्लस IPS LCD दी गई है इसके अलावा दोनों स्मार्टफॉन में आपको 60 Hz का रिफ्रेश रेट मिलता है चलिए अब सेटिंग पर निजर डालते हैं तो सुरुआत हम करेंगे टेक्नो स्पार्क 8 से तो इसकी सेटिंग को जैसी ओपन करें तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने खुलता है जिसमें सबसे ओपर माई फॉन का उप्शन दिया गया है हाई ओएस आपको इसमें मिलता है जिसका वर्जन है 7.6.02 GB RAM LPDDR4X की 64 GB का इंटरनल इस्टोरीज expandable memory 256 GB तक आप इसमें बढ़ा सकते हैं इसके अलावा आपको camera details दिये गए है 1.8 GHz का octa core processor आपको इसमें मिलता है और chipset MediaTek Helio A25 का दिया गया है बैटरी आपको इसमें 5000 mAh की मिलती है और Android version 11 दिया गया है वहीं अब आते हैं हम C11 की setting बे तो इसकी setting को open करें तो यहां का interface कुछ ऐसा आपके सामने खुलेगा जिसमें आपको center में about phone section दिया गया है और यहां आप देख सकते हैं realme UI version go edition का दिया गया है आपको chipset नहीं MediaTek का नहीं Qualcomm का इसमें आपको Uni SoC का chipset दिया गया है Uni SoC SC9863A का इसके अलावा इसमें आपको 28 nm का fabrication और graphic आपको Mali Z52 के मिलते हैं Spark 8 में आपको 12 nm का fabrication और Power VRG 8320 के graphic दिये गये हैं चलिए बात करते हैं दोनों smartphone के height की तो 164.8 mm की height आपको मिलती है Spark 8 में और C11 में आपको 165.2 mm की height दी गई है thickness की बात करें तो 9.2 mm की thickness के साथ Spark 8 और 8.9 mm की thickness के साथ C11 आता है weight में भी different है 190 gram का C11 है और 200 gram का Spark 8 है इसके अलावा दोनों पर आपको 5000 nm की बैटरी लगी भी मिलती है चलिए अब नज़र डालते हैं दोनों smartphone के camera पर तो normal mode में हमने दोनों smartphone के camera को open कर लिया है तो camera clarity आप देख सकते हैं Realme C11 का 8 megapixel का camera पूरी टकर दे रहा है Spark 8 के camera को clarity के मामले में C11 का camera आपको काफी clear मिल जाता है इसके अलावा zooming देख लेते हैं तो Spark 8 से आप zoom करें तो इससे पूरा का पूरा आप 8 गुना zoom कर सकते हैं यह हमने 8x zoom कर लिया है और zoom clarity आपको काफी अच्छी मिल जाती है वहीं C11 के camera से भी हम यहाँ पर zoom करके देख लेते हैं तो यह हम zoom करें तो only 4x तक आप इससे zoom कर पाओगे और इसकी full zoom quality कुछ ऐसी आपको देखने को मिलेगी थोड़े से जो actual color है वो आपको Spark 8 के camera से ही देखने को मिलते हैं इसके अलावा दोने smartphone के friend selfie camera को हम on कर लेते हैं friend selfie camera यहाँ पर मैं कहूंगा कि Spark 8 का best camera है जिया अगर आपको colorful camera पसंद आते हैं तो इसका camera आपको काफी पसंद आएगा काफी clear है एक बार आप करीब से भी देखिए और आपको किसका camera ज़्यादा अच्छा लग रहा है comment box में बता सकते हैं अब finally बात आती है दोनों smartphone के price की तो सबसे पहले Spark 8 का price जान लेते हैं तो अगर आप इसे flip card से purchase करोगे तो ये लगबग आपको मिलेगा साड़े 8,000 रुपे के आसपास लेकिन वहीं अगर आप Amazon पर try करते हो तो मात्र 7,999 रुपे में आपको ये smartphone मिल जाता है 2GB RAM 64GB के internal storage के साथ वही C11 की बात करें तो इसके price का कभी कोई ठिकाना नहीं रहता शुरुआत में ये आय था 6,799 रुपे का फिर वहा ये 7,000 रुपे का फिर दिवाली sale आती है तो उसमें ये आपको 6,000 रुपे का मिल जाता है और आजकल ये आपको मिल रहा है साड़े 7,000 रुपे का और कुछ टाइम पहले तो ये 8,000 का भी हो गया था अगर आपको यह पसंद आ रहा है तो मौका देखिए जब भी यह 6,799 के आसपास होता है तब आप पर्चेस कर सकते हैं